तर्फ दो या तीन मिनिट का ये वीडियो होगा और पूरा इन्फरमेटिव वीडियो होगा किसके सम्मंदित है? टार्गेट हर्याना सिविल सर्विसिज प्रिलिम्स 2022 से सम्मंदित हमारा लक्षय है आपकी सेलेक्शन आपको टार्गेट बेस्ट स्टेडी करनी चाहिए जो आपका टार्गेट हो दिन में और वो टार्गेट आपको जो आपके पिलिम्स के टार्गेट की तरफ लेके जाए मतलब दिन में आपको ही पढ़ना है जो आपको एक्जाम में पास करवाए तो हमारा लक्ष है आपकी सेलेक्शन, रस्ता हम बताएंगे आपको और मेहनत आप लोगों को करनी है, और अगर आप पेपर पास करना चाते हैं, तो इस वीडियो से आप लोग हल्प जरूर ले सकते हैं, चलिए सारी चीजें डिसकस करते हैं, इससे पहले information है, इसके बाद आ पेलिम्स के लिए, या फिर आपको कुछ भी चाहिए हो, चाहिए कोशन बैंक चाहिए हो, नोट्स चाहिए हो या टैस्स चाहिए हो, आप सभी को पता है कि दस जुलाई को एक्जाम आपको डिट फिक्स हो गई है, अब स्टूड़ा रहे हैं कि हमारे पास समय बहुत कम हैं कुछ कह रहें कि हम लोग त्यारी नहीं कर सकते बिल्कुल सही है कि पॉलिटी की भुक है पूरी 800 से 1200 पे जिसकी भुक्स आ रही है कहां से पढ़ेंगे नहीं पढ़े जाएगी एकॉनमी की बड़ी बड़ी भुक्स है इसके लावा जियोग्राफिक की गॉक्स है इतने कम समय में प्यारी नहीं हो पाएगे बिल्कुल सही है आपके लेकिन अगर आप लोग फार्ड वर्क करोगे फार्ड वर्क WITH स्मार्टनेस तो simply करना तो हार्ड वर्क है लेकिन स्मार्टनेस के साथ किसी से help ले लीजिए, किस तरह से help और study master का जो है prelims program आपको कैसे help करेगे, सबसे पहले एक information है कि हमारा 60 days prelims program चल रहा है, 60 days prelims program, free of cost है, आपको daily current affair करवाय जा रहे हैं, daily 20 questions होते हैं, 20 questions current affair कर जाते हैं, साथ में static UK के दो topic दिये जाते हैं, वो दो topic पढ़ लो static UK के, साथ में 20 questions कर लो daily, day wise, अभी इस वीडियो श्रिंखला में 8 जो lecture हो चुके हैं, मतलब 8 days cover हो चुके, अगर आप लोगों नहीं ये 8 days follow नहीं किये हैं, 8 days, तो आप इनको follow कर लिजे, description box में link आप लोगों को मिल जाएं, अब hard work with smartness क्या है, अभी दिखो थोड़ा time है, short notes ले लो, study master से short notes लेके उनकी revision start कर दो, भई पढ़ाई आप सब लोगों नहीं कर रखी है, अगर आप अभी syllabus cover करने के लिए जाएंगे, तो syllabus cover नहीं हो पाएगा, short notes ले लो, short notes से आपको 10 दिन में या 15 दिन में आपका पूरा syllabus cover हो जाएगा, उतके बाद short notes करने के बाद, साथ में question bank, question bank से क् बाइस हजार question दे रखी हैं, अब आप सोचेंगा कि सर क्या हम 22,000 question की practice कर पाएंगे दो महिने में, बिल्कुल नहीं, 22,000 के 22,000 की practice आप लोगों नहीं करने हैं, सिर्फ question, जो आपको notes दिये गा है, notes उठाओ, notes में जो important topic दे रखाओ, उस topic से सम्मंदीत आप question bank में उठाओ, जैसे कि polity, polity में आपको chapter wise 32 chapter दे रखे हैं, 32 chapter में से आपको सभी के question नहीं करने हैं, जैसे कि आपके notes में parliament, parliament chapter दे रखे हैं, parliament से सम्मंदीत सारी चीज़े पढ़ने के बाद, यहाँ पे 18 नमबर पे या उनी नमबर पे parliament का chapter है, वो chapter के question कर रो, उस chapter के question करने में आपको 20 से 30 minute लगेंगे, अब 20-30 minute में सारे सम्मंदीत question कवर कर लेंगे, इस तरह से economy, history, geography, यह सारे subject आप अच्छे से cover कर सकते हैं, मतलब notes में से study करो, और साथ में question bank attempt करो, यह काम आपको कितने दिन करना है, यह काम आपको 40 days करना है, पहले 40 दिन आपको यह काम करना है, और इसमें आप साथ में, YouTube पे दो lectures आते हैं, जो है, यह 60 days program के दो lectures आते हैं, daily lecture follow करो, daily lecture follow करने से आपको जो है, आपका prelims पक्का clear होगा, क्योंकि उसमें सारी चीजें prelims से सम्मंदीत ही करवाई जाती है, जो भी दो topic दे जाते हैं daily video में, वो भी prelims से समंदीत रहते हैं, ठीक है, study material और question bank आपको help कर दी, अब test series कहां काम आएगी, test series का क्या काम रहागया, question तो आपने यह पर कर लिए सारे, test series आपको आपकी accuracy, accuracy develop करने में, कि आप question गलत नहीं करेंगे paper में जाके, वो accuracy development कहां से सीखेंगे, test series से, पर test series में 100 question है, जिसमें की current affair के history, quality, geography, हर्याना जी के, यह सारे question म आपको पता होना चाहिए कि paper में आपने 80 question attempt करने है, 70 attempt करने है, या फिर 90 attempt करने है, मतलब काईबर student क्या करता है, 100 के 100 question attempt कर देता है, बाद में देखता कि 600 ठीक है, अभी 40 गलत हो गए है, तो negative marking ज्यादा हो जाती है, इस तरह से 70 करने है, 85 question करने, कितने करने है, वो कैसे पत आसे हम लोग आपकी पूरी जो है, तेहरी करने के लिए आए हुए है, अगर आपको study material, short notes, prelims के लिए, question bank, test, कुछ भी चाहिए, तो study master आपकी help करने के लिए तयार है, आप लोग WhatsApp पे message करके सारी चीज़े के बारे में detail ले सकते हैं, इसके लावा हमारा जो free program है, 60 days का, उस पूछ लीजिए, और information कैसे लगी, please मुझे बता दीजिए, और prelims program को join करने के लिए, आप हमें WhatsApp पे message कर सकते हैं, सारी चीज़े आपको वहाँ पर, description, मतलव की detail में बता दी जाएंगे, ठीक है, thank you so much, take care, bye-bye, ये हमारे phone number है, 98961-60956, thank you.